कैंसर एक काफ़ी भयानक बीमारी है, तो कितने तरह से होता है कैंसर, उसके बारे में बताएँ।
मेडिकल साइंस इंडिया में भी इतना ज़्यादा एडवांस हो गया है कि जितना जल्दी ये डायग्नोस हो सकता है, कैंसर का भी इलाज है।
जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी वर्षों से आप करते आ रहे हो, तो इस मेडिकल प्रैक्टिस की इस के दौरान जितना भी आपका कार्यकाल रहा, उसके दौरान कोई ऐसा पेशेंट आपके उसमें आया कि उनकी स्थिति उन्होंने सोच लिया कि ये तो पता लगने के बाद में कि नहीं डेथ हो जाएगी, और उसको आपने ट्रीटमेंट दिया और उसमें आप सफल हुए? कैंसर को लेकर काफ़ी प्रयास किए जा रहे हैं। लोग तंबाकू का, धूम्रपान का जो इस्तेमाल करते हैं और हर उसके ऊपर लिखा आता है कि धूम्रपान से कैंसर होता है, जानलेवा हो सकता है, हर चेतावनी होती है, लेकिन फिर भी जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनको कहीं ना कहीं डर नहीं है। तो ऐसा क्या संदेश रहेगा मेडिकल, क्योंकि आप तो काफ़ी समय से प्रैक्टिस कर रहे हो, तो कैसे सिक्योर रह सकते हैं, क्योंकि उनको लत लग चुकी है। आज हम इस मुद्दे के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं जो कि काफ़ी चर्चा का विषय बना रहता है जी। मेडिकल के अंदर जो एक बीमारी है, बहुत बड़ी बीमारी कैंसर की लेकर, कैंसर को लेकर के लोग में तरह तरह के नई नई भ्रामक जो स्थितियाँ रहती है कैंसर का जब जैसे ही पता लगता है तो लोगों के अंदर बहुत ही काफ़ी डर का जो है माहौल है वो आ जाता है। इस वक्त हमारे साथ में भिवाड़ी से सिंगला हॉस्पिटल से डॉक्टर अनुजा सिंगल हमारे साथ में हैं और एक जो नया मोड़ दिखने में आया कैंसर को लेकर के, एक अड़सठ वर्ष का जो है पेशेंट, उनको पता लगा कि कैंसर हुआ है उनको, और कैंसर में वो भी जीभ के अंदर जो जिस तरह से छाले हुए उनका उन्होंने उपचार बड़ी मेडिकल में सूझबूझ के साथ में किया है। उन तमाम चर्चा के लिए हमारे साथ में डॉक्टर साहब हैं हमारे साथ में, उनसे बात कर लेते हैं। मैडम, जो चर्चा का विषय मेडिकल में सबसे बड़ी बीमारी मानी जाती है कैंसर को लेकर के, लोगों के अंदर डर रहता है जैसे उनको पता लगता है कैंसर, तो उसके बारे में बताएं कि लोगों के अंदर ये भ्रांतियां भी हैं कि जिनको कैंसर हो गया उसका इलाज पॉसिबल है ही नहीं, इंडिया में भी नहीं मानते लोग, वो फॉरेन में भी नहीं मानते, तो इसको लेकर आप बताएं।
सर, मैं ये बोलूँगी कि कैंसर पहले ऐसी कर्क रोग जिसे कहा जाता है, वो ऐसी बीमारी माना जाता था कि पहले जिसको हुआ है उसकी डेथ निश्चय है। बट मेडिकल साइंस इंडिया में भी इतना ज़्यादा एडवांस हो गया है कि जितना जल्दी ये डायग्नोस हो सकता है, कैंसर का भी इलाज है। इवन वो अगर लास्ट स्टेज पर भी हो सक होता है डायग्नोस, तो भी हम एटलीस्ट लाइफ को सैल्वेज कर सकते हैं, इतना जीने लायक बना सकते हैं कि जितना भी उनका आगे का समय है उसको सही निकालें। जितना जल्दी डायग्नोस हो जाता है, जितना जल्दी उसकी जानकारी हो जाती है, उतना जल्दी उसका ट्रीटमेंट कम्प्लीटली पूरी तरह क्योर करने जितना भी संभव है। ये मेडिकल साइंस ने प्रूव किया है।
कैंसर को लेकर के, क्योंकि कैंसर एक काफ़ी भयानक बीमारी है, तो कितने तरह से होता है कैंसर, उसके बारे में बताएं आप थोड़ा।
सर देखिए, कैंसर अगर जनरल देखने जाएं तो बहुत सारे, हर अंग के बारे में मैं नहीं बोल पाऊँगी। मैं क्योंकि कान नाक गला head and neck onco surgeon हूँ, इस चीज़ की विशेषज्ञ हूँ, तो मैं अभी जो मेरे पास जो रिसेंट केस था जिसको हमने एड्रेस करा उसके बारे में बात करूँगी। तो जो मुंह के कैंसर हैं जो बहुत ज़्यादा कॉमन हो गए हैं इसी वजह से, क्योंकि धूम्रपान करना, तंबाकू खाना, हुक्का पीना, सुपारी खाना, पान खाना, ये इतनी आम बात हो गई है कि हर दूसरा बंदा करता है। सिर्फ घर के आदमी नहीं, सिर्फ पुरुष ही नहीं, जो महिलाएं हैं वो भी फुल ऑन मतलब काफ़ी रूटीन में उसे करती हैं। उसके नुकसानों को इग्नोर करके ना जानकर वो अपना ही नुकसान डेली बेसिस पे करते हैं। तो कॉमन कारण अगर हम देखते हैं तो ये तंबाकू, धूम्रपान जो मैंने बताया, उसके अलावा भी कुछ ऐसे कारण हैं जिन्हें हम सोचते भी नहीं है कि ऐसा होगा। जैसे कि कोई अगर आपको दांत है जो बहुत टाइम से चुभ रहा है, वो अगर एक ही जगह पे बार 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 घाव कर रहा है तो वो बदल के कैंसर बनने की क्षमता रखता है। दूसरा, आप कोई ऐसा पेस्ट इस्तेमाल करते हैं जो आपको नहीं सूट कर रहा, आपके मुंह की चमड़ी का कलर बदल रहा है, या अगर आपको हमेशा कोई एक चीज़ से इरिटेशन हो रही है, उसको बदलिए। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बट ये भी आगे जाके दिक्कत दे सकती हैं। बहुत ज़्यादा तीखा मसाले वाला खाना खाना, है ना, सिंपल छाले को इग्नोर करना, ट्रीटमेंट ना करना, वो भी आगे जाके कैंसर के लक्षण में बदल।
मैम, आपकी जो मेडिकल जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी वर्षों से आप करते आ रहे हो, तो इस मेडिकल प्रैक्टिस की इस के दौरान जितना भी आपका कार्यकाल रहा, उसके दौरान कोई ऐसा पेशेंट आपके उसमें आया कि उनकी स्थिति उन्होंने सोच लिया कि ये तो पता लगने के बाद में कि नहीं डेथ हो जाएगी, और उसको आपने ट्रीटमेंट दिया और उसमें आप सफल हुए, उसके बारे में?
सर बिल्कुल, मेजॉरिटी केसेस जो कैंसर से डायग्नोज होते हैं उनका पहला रिस्पॉन्स होता है डिनायल कि नहीं यार ये मेरे को नहीं हो सकता, ये मेरे को ही क्यों हो गया। और उसके बाद होता है बस मतलब परिवार वाले सब जैसे होप हार के कि भाई अब सब खत्म, कुछ नहीं हो सकता। तो ऐसे लोगों को बहुत ज़रूरी होता है काउंसिल करना, समझाना कि कैंसर भी बहुत तरीके के होते हैं, बहुत स्टेजेस में होते हैं। कई बार ऐसा होता है एक सिंपल छाला जब शुरुआत हुई थी, अभी जस्ट कैंसर में बना है और उसका ट्रीटमेंट आप कर देंगे तो शायद वो कभी कुछ ना दिक्कत दे। हैं ऐसे कई लोग जो उसके बाद भी ऑपरेशन कराने के या ट्रीटमेंट लेने के बाद भी पंद्रह साल भी आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं और अभी जीवित हैं।
तो ऐसे कोई करंट केस बताएं जिसमें आप सफल हुए हो और आपके मेडिकल प्रैक्टिस के दौरान वो आए हों, ऐसा कोई घटनाक्रम जीभ को लेकर के?
सर जैसे अभी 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 एक रिसेंटली हमने जो दो दिन पहले ऑपरेट करे, वो एक सिक्सटी एट ईयर अंकल थे जो एक नॉर्मल विजिट पे अपने बेटे के यहाँ पे आए थे। एक छाला था जो कुछ टाइम से भर नहीं रहा था, करीबन डेढ़ महीने से नहीं भर रहा था। वो अंकल को तंबाकू और स्मोकिंग वगैरह छोड़े ज़माना हो गया, बीसियों साल हो गए, ना उनको कोई हिस्ट्री की अभी कुछ हुआ हो। बस एक पॉजिटिव हिस्ट्री कि उन्होंने दांत का रूट कैनाल ट्रीटमेंट कराया था और उसकी कैप सही से नहीं सेट होती थी। कहीं ना कहीं आज के दिन में भी हमें लगता है कि अगर वो कैप का ट्रीटमेंट वो रिपीट करा के ठीक कराते तो शायद ये गांव ही नहीं बनता, ये कैंसर नहीं बनता।
तो उस कैप की वजह से उसमें आ, आप ये कहना चाह रहे हो कि कैप की वजह से उनको पता लगा, उसके बाद में
ऐसा हमें लग रहा है सर। देखिए, हम किसी पे ब्लेम नहीं कर सकते कि ये गलत हुआ या ये ऐसा होना चाहिए था, नहीं हुआ, पर हम जो भाग देख रहे हैं, जिस भाग की जीभ के जिस भाग में कैंसर बना है वो उस कैप के एकदम एडजेसेंट है और वो उधर ही उधर हर बार आज के दिन पे भी, मतलब ऑपरेशन के पहले दिन तक भी चोट कर रहा था। तो अगर एक ही जगह पे कोई भी शार्प चीज़ से बार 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 चोट लगेगी तो चमड़ी बदलने की प्रवृत्ति रखती है और वही बदलाव आगे जाके कैंसर बनता है।
ये दिखने में आता है कि सरकार के द्वारा भी कैंसर को लेकर काफ़ी प्रयास किए जा रहे हैं। लोग तंबाकू का, धूम्रपान का जो इस्तेमाल करते हैं और हर उसके ऊपर लिखा आता है कि धूम्रपान से कैंसर होता है, जानलेवा हो सकता है, हर चेतावनी होती है, लेकिन फिर भी जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनको कहीं ना कहीं डर नहीं है। तो ऐसा क्या संदेश रहेगा मेडिकल, क्योंकि आप तो काफ़ी समय से प्रैक्टिस कर रहे हो, तो कैसे सिक्योर रह सकते हैं, क्योंकि उनको लत लग चुकी है उन चीज़ों को करने की, लेकिन फिर भी जब जैसे पता लगता है कि मुझको कैंसर हो सकता है, लेकिन फिर भी लोग करते हैं। तो मेडिकल में ऐसा क्या है कि जो दे सकते हैं लोगों को संदेश?
तो सबसे बड़ी चीज़ जो हम आप इन लोगों को दे सकते हैं वो है एजुकेशन, अवेयरनेस, जानकारी कि क्या चीज़ नुकसान देती है, क्या नहीं देती है। उनको कहते, लोग कहते हैं कि यार पूरे दिन में एक ही तो पीता हूँ। हमारे पास ऐसे लोग भी आए हैं जिन्होंने पीना छोड़ दिया है, उसके बाद भी उन्हें हुआ है। जो नहीं पीते हैं उनको भी हो सकता है। उनका ये कहना है कि जो नहीं पी रहे उनको भी तो हो रहा है। अगर आप ले रहे हैं, आप अगर आप कोई भी बुरी आदत रखते हैं तो आपके इसको पकड़ने के या होने के चांसेस दस गुना बढ़ जाते हैं। तो आप खुद अपने लिए खाई खोद रहे हैं। आपको पता है ये चीज़ ऐसी है, ये एडिक्टिव है, नशा जो है वो एक शरीर को निर्भर बना देती है उन चीज़ों पे। बट ऐसे ही लोगों को एजुकेशन देने की ज़रूरत है, काउंसलिंग की ज़रूरत है कि आप जब भी आपका मन करे आप एक बार अपने परिवार का सोचें कि अगर आपको कुछ हुआ तो आपके बाद उनका क्या होगा। ये अगर थॉट आप हर बार पीने से पहले एक बार अगर थॉट ला सकते हैं ना, आप उसको ओवरकम नहीं कर पाएंगे। पर वही है, वो सिंसियरली लोग करते नहीं, ठीक है ना, एक ही तो पी रहे, क्या हो गया। पर वो क्या हो गया, अगर एक बार हो गया ना, उसके बाद फिर लाइफ बदल ही जाती।
तो ये आपने बताया कि जिस तरह की जो आपके मेडिकल प्रैक्टिस के अंदर जिस तरह का जो केस आया, वो अड़सठ वर्ष के जो मेल थे उनको जीभ के अंदर कैंसर हुआ और आज वो सफल हुए हैं उसके, और उनको एक नया जीवन दान मिला है। क्योंकि लोग कहते हैं और धारणा रहती है कि भगवान के बाद में सबसे जो बचाने का जो काम करता है वो डॉक्टर करता है, तो उनको एक नया जीवन दान मिला। तो आगे के लिए, क्योंकि लोग हताश हो जाते हैं कैंसर को देख करके, और इतनी दूर से आना, दिल्ली से भिवाड़ी के अंदर एक छोटे से शहर के अंदर, और इतना बड़ा सफल प्रयास होना, और वो भी इतनी बड़ी बीमारी के अंदर, तो उसको लेकर क्या कहेंगे?
तो मैं ये बोलूँगी ये उनका विश्वास ही है जो वो दिल्ली में इतने बड़े सेटअप्स, एम्स की बात करूँ मैं, एम्स दिल्ली की बात करूँ, झज्जर की बात करूँ, कोई ऐसा सेंटर नहीं है जहाँ उन्होंने नहीं ट्राई किया। बट कहीं ना कहीं ये हमारा एक दूसरे पे विश्वास था, कहीं ना कहीं उनको मेरी बातों पे भरोसा था, हमारे सर्जिकल स्किल्स पे इतना भरोसा था कि उन्होंने, मैं क्या बोलूँगी, एक एक स्टेप आगे लिया, हम पे भी भरोसा लेके, हमारी टीम पर भी ट्रैवल करके पूरा टाइम नॉन स्टॉप हमारे स्टाफ के साथ लग के, जितना पाँच घंटे की सर्जरी, चार घंटे की सर्जरी चली, बट इस हॉस्पिटल का सारा स्टाफ, उनके जो रिलेटिव्स हैं सारे ऑन टोज थे, जो मंगाया फटाक एक सेकंड के अंदर करके दिया।
अच्छा, तो ऑपरेशन जब करते हैं जिस तरह से सर्जरी की, तो उसमें तो काफ़ी वक्त लगा, चार से पाँच घंटे व्यतीत हो गए, और इतना डॉक्टर के लिए उस दौरान एक पेशेंट की, क्योंकि उनकी जीवन रक्षा का सवाल है, तो बहुत बड़ा रिस्क नहीं लगता आपको इसको लेकर के?
बिल्कुल सर, चार घंटे हम ऑपरेशन, बिल्कुल सर, रिस्क लगता है, रिस्क लगता है, पर उन सब रिस्कों को हमने माप तोल कर ही करा है। हम ऑपरेशन करने से पहले पूरा एक प्री एनेस्थेटिक चेकअप करते हैं कि क्योंकि 68 इयर्स के हैं, बहुत सारी चीज़ें और बॉडी में होती हैं, 20 साल के इंसान में 68 के में फ़र्क है, कई सारी चीज़ें, हार्ट उतना काम नहीं कर रहा होता, लंग्स उतना काम नहीं कर रहा होता, आपके ऑर्गन्स नहीं काम कर रहे होते हैं, तो उसका एक असेसमेंट होता है। हमारे पास एक सीनियर एनेस्थेटिस्ट हैं जिनके गाइडेंस के अंडर हमने हर प्रोटोकॉल, हर पॉसिबल चीज़ों को ध्यान में रखकर ही आगे रिस्क लेकर आगे बढ़ा कि ये उनके बेटरमेंट के लिए हम कर रहे हैं, उनकी लाइफ बेटर करने के लिए। जीभ का भाग है, अगर ये बढ़ता आगे जाके अगर ज़्यादा करके जीभ हटानी पड़ती, हो सकता है शायद आगे उनको खाने में प्रॉब्लम होती, शायद वो बोल भी नहीं पाते। पर आप लक मान लीजिए, भगवान की कृपा मान लीजिए, अभी जिस स्टेज पे हैं, ऑपरेशन के सेकेंड डे ही उन्होंने अपनी जीभ हिलाई है, वो मूव कर रहे हैं और वो बहुत अच्छे से बोल रहे हैं। तो ये हमारे लिए खुद में बहुत एक संतोष और अचीवमेंट वाली बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने का। तो ये थी हमारे साथ में सिंगला अस्पताल भिवाड़ी से डॉक्टर अनुजा सिंगल, जिन्होंने कि एक जीभ के अंदर अड़सठ वर्ष के जो है मेल थे, उनको सफल सर्जरी के द्वारा और आज वो बोलने में सक्षम हुए, उनको एक नया जीवन दान मिला है। क्योंकि लोगों के अंदर कैंसर को लेकर के एक अमूमन जो धारणा रहती है, जिनको पता लगता है कि कैंसर हो गया तो ये सोच लेते हैं कि नहीं इसका तो इलाज ही नहीं होगा, लेकिन उनकी सफल सर्जरी की है इन्होंने, वो एक बहुत बड़ा जो जीवन दान है। लोग कहते हैं जिस तरह से कि भगवान के बाद में शायद डॉक्टर ही होता है सबसे बड़ा जो जीवन दान दे सकता है, तो कहीं ना कहीं सफल होते हुए नजर आए। जिन्होंने सफल एक सर्जरी की है कैंसर को लेकर के। लगातार आप देखते रहिए वॉइस of Pratigya, Vikrant Yadav.